दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि हम जो pens यूज करते हैं उसमें कि इंक कहां से आती है? यानि वो कैसे बनाई जाती है? चलो तो देखते हैं! स्टोनेज के समय में लोग fruits, vegetables, flowers और animal parts से pigments और dye prepare करते थे! आज हम दो तरके इंक यूज करते हैं! प्रिंटिंग इंक और राइटिंग इंक! तो ये इंक Petroleum Distillate Solvent, Linsed Oil, कुछ organic pigments और सोयाविन ओयल के mixture से बनता है! जहां इस mixture को बड़े गरम बरतन में अच्छे से mix किया जा जब तक कि वो smooth liquid form में ना बन जाए और ऐसे तयार होती है हमारी इंक!